आपको अपने को नहीं है इसके बाद तो इसमें कुछ हाई नहीं हाँ जल्दी बनाना है आई देखते हैं What should be the best approach? My dear students, मैं अमर कुमार सिंग, अमर सर, अन एकाडमी पर भी हूँ जो एक free learning app है मैंने यहाँ पर ठेरों lessons और courses बनाये हैं जो bank, SSC और railway exam के लिए बहुत ही लाव दायक हैं करें अन एकाडमी लर्निंग आप Questions तो इसी तरह के आते हैं जल्दी बनाना है, एक्यूरेसी के साथ बनाना है नए डेटा, नए एरिया के रहते हैं इसे ने थोड़ा अब परचित रहता है आपको नए इस्थेतियों के मिशार अपने को ढ़ना है The given table shows the number of classes taken by four different guest tutors X, Y, Z and A on different days in a week and honorarium paid to them for each class देखी क्या है, note भी है कि Saturday and Sunday are holidays, okay task is missing value and each class is of one hour memory based है Monday, Tuesday, Wednesday हर ट्यूटर थ्री क्लासेश लेते हैं इच तीनों दिनों में जबकि Thursday and Friday कितने क्लासेश लेते हैं इच डे तो X, 0 इस Y का पता नहीं Z, 2 क्लासेश इच डे इन दोनों में और A, 4 days उनको जो पे किया जाता है पर क्लास वो 4,000 रुपीज पर क्लास है X को ऐसे ही Y को 5,000, Z को 3,000 A को 6,000 पेन पेपर की जरुवत बहुत कम पड़ेगी किसी किसी कुस्चिन में अलका, अदर्वाइज नहीं Find the ratio of number of classes taken by A to the number of classes taken by X in a week ये कहा जा रहा है First कर A और X ये A है और ये X है दोनों के बीच का ratio रेना है Number of classes तो कुछ है ही रही One class each तो 3 days में 3 class और 4 class each तो 2 days में 4 into 2 class ये ही हुआ ना और X 3 classes each तो 3 days में 3 into 3 और आगे तो है ही नहीं बस ये है 11 is to 9 इसमें तो बुष ठानी A is answer लेकिन हाँ डेटा समझ में आना चाहिए ये बात तो है नए धिंग से है समझ रहा है आपको आईए इसके बाद next second question second question second question देखिए find the number of classes taken by A number of classes निकाला है taken by A if he was spent on honorarium of Rs. 2.12 lakh or the completion of his course A के लिए बात करनी है कि A ने कुल कितने classes लिए तो A ने A को मिला कितना 2.28 lakhs यानि इतना thousand thousand नहीं लिखते हैं word में लिखते हैं अच्छा रहेगा कौन लिखने जाए और cancel करने जाए और मिलता कैसे था A को मिलता कैसे था तो A को six thousand six thousand each मिलता था thousand classes 6 seconds है किजिए यानि 38 तो इसमें कुछ था ही नहीं 38 का मतलब A is the answer ठीक है चलिए इसके पाथ अगले कुछ्चन की हो आईए next question देखते हैं सारे कुछ्चन बहुत आसान है और आसानी से बनाने लाइड है बस data के मुताबिक आपको अपने को ठालना है third number question है देखिए third number question है find the difference between okay difference between honorarium paid to Z okay Z if he teaches for two weeks Z का two week में जो मिला and the honorarium paid to X if he teaches for a week मतलब सोचिए ये Z है two week और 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 दूसरा X है ये one week Z का two week में तो one week में क्या है two into two और three into two five into two five into two five into two five into two यानि ten यानि ten into इन्टू ऐसे रखिए into three thousand पर क्लास पेमेंट है और two week का यहां तक सवाल है तो इतना है और X का क्या है X यान तो है यहां तो है नहीं three into three nine nine into four thousand बस यह इसका गैप लेना है तो आप समझीए यह हुए सिक्स्टी माइनस थर्टी सिक्स थाउजंड यानि कि ट्वेनिफोर थाउजंड यह होगार कि नहीं बताईए ट्वेनिफोर थाउजंड था मतलग सी एंस है सी ठीक है इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन फूर्थ नंबर देखिए फूर्थ नंबर में इन अनलेरियन पेट 2 वाई for the completion of his course is rupees 4.5 lakh and वाई takes 5 weeks for the completion of his course 5 week तक Y tutor ने पढ़ाया और कुल मिला करके 4.5 lakhs मिले okay then find the average of the honorarium paid to Y and Z in a week average लिना है पर week, week, week तो 5 week का है तुम 1 week निकालेंगे और Z का 1 week निकालेंगे इसका average is approximately what person of the honorarium paid to Z in 2 weeks देखी थोड़ा short में लिखते हैं calculation done में करते हैं 5 week में 4.5 है तो 1 week में 90,000 हुआ की नहीं तो ये 90,000 मिला किसको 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 तो Y को पर week और जहां तक सवाल है सवाल है Z का तो Z का पर week क्या होगा way 2 और 3 5 इंटो 2 10 10 इंटो 3 30,000 जहां तक इसके average का सवाल है ये कितना percent है पूछा है किसका X का जो 2 week में होगा तो X का 3 in to 3 9 classes होते है 9 into 4000 होता है ये भी 2 week में इतना होगा बस तो बस तो आप देखिए क्या है 60,000 इसको बोले 60,000 तो कंसर और इसको 72,000 बस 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 ये 5 by 6 कितना है 1 by 6 less है 83 and 1 by 3 percent answer 83 and 1 by 3 percent D is answer बोले ये समर में आ रहा है कि नहीं इसके बाद चले इसके 5th number question की ओर और ये last question है 5th number if y takes two classes on thursday and friday तो y का तो दिया नी था निकाल जकते नी थे वैसे तो two classes on thursday and friday in a particular week okay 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 then honorarium pet two acts is what percent to that pet two y in that week देखे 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 वाइ two classes लेंगे तो y का कितना percent है y बेशा ना तो y two classes लें तो two into two into two classes is two into two four हुआ और four into three twelve हुआ कुल इतने classes लिए और इनका payment क्या हुआ into 5000 ये इनको मिलेगा और x को क्या मिलेगा एक particular week में और x को क्या मिलेगा तो x को three into three nine मिलेगा into 4000 पस यही हमें निकालना था ये 16 है तो ये 9 by 20 है क्या इसे हम five से multiply करते हैं तो ये 45 by 100 न हो जाए ये 45 percent न हो जाए और ये b हमारा answer न हो जाए ये सारे ही questions बहुत सांदार रहे और IVPS में और RRB में बहुत ज्यादा अंतर नहीं है ऐसे ही questions वहां भी आने हैं हो के अल ये बस तू